Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक पेटीएम यूज़र हैं, पेटीएम एप्लीकेशन चलाते हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप paytm upi lite के बैलेंस से अपने मोबाइल को कैसे रिचार्ज कर सकते हैं। अगर आपको ये नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि paytm upi lite में आप मैक्सिमम जो लिमिट है वो दो सौ रुपये है। मतलब आप एक बार में दो सौ रुपये तक का ही रिचार्ज कर सकते हैं, या फिर कोई बिल पे कर सकते हैं, या फिर कोई पेमेंट कर सकते हैं। उससे ज़्यादा की आप यहाँ पे पेमेंट नहीं कर सकते। जैसे आपको मान लीजिए सौ रुपये की पेमेंट करनी है, कोई टॉपअप करना है दो सौ रुपये का, या फिर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का कोई टॉपअप करना है, दस रुपये का टॉपअप करना है, पचास का करना है, तो आप वो छोटी छोटी पेमेंट्स अपने paytm upi lite से आप कर सकते हैं। paytm upi lite क्या है, इसको कैसे यूज़ करना है, इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, या फिर आप मेरी जो प्लेलिस्ट है पेटीएम की उसमें जाके आप उसे देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि ये paytm upi lite क्या है, इसको कैसे यूज़ करना है, कितनी इसकी लिमिट होती है, सब कुछ मैंने डिटेल में उसमें बताया है। अब इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले अपनी पेटीएम एप्लीकेशन जो है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं उस पर क्लिक करके उसे ओपन कर लेता हूँ और ये मेरे पेटीएम की होम पेज आ गई, होम स्क्रीन आ गई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो अपने मोबाइल फ़ोन को आपको रिचार्ज करना है और यूपीए, upi lite balance के जो पेटीएम का upi lite है उससे आपको रिचार्ज करना है। तो क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करके रिचार्ज एंड बिल पेमेंट्स पे आना होगा और यहाँ पे आपको जैसे आप Mobile Recharge करना है तो Mobile Recharge पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पे आपको जो फ़ोन नंबर रिचार्ज करना है वो आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। तो मैं यहाँ पे जल्दी से एंटर कर देता हूँ, या इनमें से मैं एक सिलेक्ट कर लूंगा जो मेरे रिसेंट रिचार्ज खत्म हुआ है। ठीक है, तो मैं एक सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लान दिख जाएंगे आपको। ठीक है, तो अब आपको यूपीआई जो paytm upi lite है उससे रिचार्ज करना है। तो आपको पता है कि उसमें दो सौ रुपये तक की लिमिट है, उससे ज़्यादा का रिचार्ज आप नहीं कर सकते। तो आपको दो सौ से कम का यहाँ पे अपना प्लान देखना पड़ेगा। जैसे ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, मुझे नाइन्टी नाइन रुपीज़ का करना है, तो मैं यहाँ पे इस वाले प्लान को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, अट्ठाईस दिन के लिए। तो मैं इस वाले प्लान पे क्लिक कर लूंगा। उसके बाद मेरे सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोसीड टू पे। तो मैं प्रोसीड टू पे पे क्लिक करूंगा।
उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे select an option to pay Paytm balance, यहाँ पे आपके सारे कार्ड यहाँ पे लगे हुए आपको दिखाई दे जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको यूपीआई पेमेंट ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें आपको upi lite बैलेंस का एक ऑप्शन और दिखाई देगा। अभी मेरे को इसलिए नहीं दिखा रहा दे रहा क्योंकि मैंने इस ऐप को भी अपडेट नहीं किया। आपको जल्दी से पहले पेटीएम एप्लीकेशन को अपडेट कर देना है। फिर आपको यहाँ पे upi lite बैलेंस का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है और उसमें ना आपको पासवर्ड लगाने की, पासवर्ड देने की ज़रूरत है ट्रांजेक्शन का, कोई भी पासवर्ड नहीं देना पड़ेगा आपको। जैसे उस पर क्लिक करके पे करेंगे तो आपका जो ये बैलेंस है, जो आपका मोबाइल फ़ोन है, वो रिचार्ज हो जाएगा नाइन्टी नाइन रुपीज़ से। तो इस तरीके से आप अपने पेटीएम जो यूपीआई वैलेट है, जो paytm Upi lite का वैलेट है, उसके बैलेंस से आप अपने मोबाइल फ़ोन को रिचार्ज कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से Paytm Upi Lite के बैलेंस से अपने मोबाइल फ़ोन को रिचार्ज कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.